सच्चे प्यार को कैसे पहिचाने इसके बारे में आज आप से बात करने वाला हूं मेरा नाम है डॉक्टर दीपक गड़ेकर मनुविकार सेख्षरोग सम्मोहन तथा विसन्मुक्ति तग्यों महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूं एक लड़का मेरे पास में आया उसके एक फ्रेंड थी और उसको काफी डिपरेशन सा अभी इतने कुछ दिनों में आ रहा है वो बोल रहा है कि मुझे ऐसा शक है कि वो मेरे से प्यार नहीं कर दी कि उसने काफी सारी बाते मेरे से शेर किया मैंने पर उसको काफी सारी चर्चा करके उसे पूछा भी और चर्चा भी करके उसको बता है तो कुछ जो बाते सामने आई यह चर्चा में जिससे फिर ऐसा शक आता है कि नहीं मेरी जो फ्रेंड है वो मेरे साथ में वफादार है यह नहीं नहीं है तो उसके उपर यह प्रकाश डालने के पॉइंट्स आपके जानकारे के लिए मैं शेर करता हूं जो हमारे डिसकेशन में बाहर आई बात हूँ एक तो है कि क्या होता है कि अच्छी दोस्त है और अभी कुछ दिनों से आखों में आँख डालके बात नहीं कर रही है इदर दर देखती है कुछ डरी हुई से लगती है और ऐसा लगता है कि कुछ तो भी चुपा रही है जूड बोलना किसे मिली है किसे नहीं मिली उसके बारे में जूड बोलना और बात में वो एक्सपोज हो जाना फिर कभी-कभी डिमांड करना कुछ चीजों की डिमांड करना पैसे की डिमांड करना या कुछ चीजे खरिदने के लिए बोलना पैसे ज़्यादा खर्चा करने के लिए बोलना कि वो लड़की आपको बोल रहे हैं कि पैसे ज़्यादा खर्चा करो मेरे उपर मतलब होटेलिंग कर रहे हैं, एस्टॉरेंट में जा रहे हैं कोई खाना पिना कर रहे हैं और उसके उपर बहुत खर्चा कर रहे हैं या कोई खर्दी चीजे करके मंग रहे हो आप साथ होने के बहुजूद भी उसको कॉल आना और उसका कॉल आता है तो वो कॉल कट कर देना वो किसी के साथ में घुमती है आपको नजर आती है क्या हमेशा ऑनलाइन रहती है क्या उसके फेस्बूक के उपर ज़्यादा कॉमेंट्स या लाइक्स आते है बहुत ज़्यादा आरहे है अर यदि आफ उसको कॉल करते हैं तो कॉल बार-बार बिजी आ रहा है आपका कॉल लेनी रही है और आपको वो फ्रेंड सी मिलोना नहीं चाहती है तो ऐसे काफी सारे लक्षन मुझे दिखे और वो जब लड़का शेयर कर रहा था तो मुझे दिखा कि यह जो हो रहा है यह कुछ बरावर नहीं हो रहा और उसका शक जो है वो वाजवी है देख भई जो है वो है अब तुमको तो इसको फेस करना बढ़ेगा तो एक तरफा यह दि प्यार करते रहा तो यह तो अच्छा होने वाला है नहीं देख लो कि लड़की बाफादर है की नहीं है और किसे प्यार करती है क्या यह तो लड़का मेरे पास में जो आया था वो तो सोच रहा था कि मैं इसके साथ में शादी भी कर लूँ और वो लड़की तो और किसी के साथ में चक्कर चलाती होंगी तो यह तो काफी डिप्रेशन में चले जाएगा मैं उसको बला कि देख अभी यह समय है अब यह वक्त है किसमें आपको देखना बढ़ेंगा कि सच्ची प्यार उसका है नहीं है सच्ची प्यार होगा तो यह आगे बढ़ ने तो फिर आगे डिप्रेशन का सामना करना बढ़ेगा बहुत मुश्किल जिंदगी हो जाएगी क्योंकि होता क्या है कि लड़के एक बार वो उसमें फस गये और उसमें वही वही फिर उनको वीचार आना चालो होता है वो लड़के की वीचार आता है कोई काम करें वही लड़की का वीचार आएगा मैं लोग उसके मंन में तो वही लड़की है और वह लड़की चाल लड़कों के साथ में घुम रही है उसका कोई विचार नहीं शादी करने का या उसका कोई विचार वो तो अपना time pass कर रही है मगर ये depression में लड़का जाता है तो यह लड़कों ने देखना चाहिए जरूर कि वह सची प्यार है क्या प्यार जुटा है क्या और आप कहां तक उसमें इन्वाल हुए है आप भी टाइम पास कर रहे हैं कि आप एक्चुली शादी की बात करने वाले है वह आपको देखना बड़ेगा यह आप देखेंगे तो आगे आने वाले डिप्रेशन से आप बच पाओगे हमारा जो मकसद है वह है सबके लिए मांसिक, स्वास्चिर, विसन्मुक्त, भारत यह वीडियो यह आप लोगों को शेर करेंगे तो हमारे मेशन में आपका भी हाथ लग जाएगा बहुत धन्यावारी वीडियो देखने के लिए वीडियो आपको अच्छा लागा तो सब्सक्राइब करो शेर करो, लाइक करो और बेल आएकाउन के उपर क्लिक करो ताकि मेरे वीडियो के नडिजन आपको सबसे पहले बार आजाएगे थैंक्यू वेरी मुच फॉर बोचिए